स्वागत है बच्चों जेटी चैम्प्स के चैनल पे, जहां आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्टैंडर्ड सेकंड 1.5 language study. यानी कि यहाँ पे हम क्या पढ़ने वाले हैं, लैंग्वेज यानी कि ग्रामर की अब स्टार्टिंग हो रही है। तो पहले यहाँ पे बोला गया है नेमिंग वर्ड, यानी कि ऐसे वर्ड जो किसी भी चीज़ का नाम बता रहे हो। जैसे कि आपका नाम है, वो नाम आपका होगा तो वो क्या हो गया, नेमिंग वर्ड होगा। तो यहाँ पे बोला गया listen carefully and answer the following question, यानी कि जो यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए क्या करना है आपको, उसके आंसर दे रहे हैं। तो पहले आपको पूछा गया है व्हाट इज योर नेम, यानी कि तुम्हारा नाम क्या है। तो आप यहाँ पे लिखोगे माय नेम इज, जो भी आपका नाम रहेगा वो आप लिख दोगे। फिर आपको पूछा है आर यू अ बॉय और अ गर्ल, यानी कि फिर आपको पूछा गया कि क्या तुम लड़के हो या, या तुम लड़की हो। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आई एम अ गर्ल, यानी कि अगर आप गर्ल होगे तो गर्ल लिखोगे और बॉय होगा तो आप क्या लिखोगे, बॉय लिखोगे। देन थर्ड क्वेश्चन आपको पूछा गया है who all are there in your family, यानी कि आपकी फैमिली में कितना, कितने लोग हैं और कौन-कौन है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपको which places do you like to visit, यानी कि कौन सी जगह पे आपको घूमना पसंद है। यानी कि ये आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। पहले आपको पूछा गया था what is your name, then second आपसे पूछा गया आर यू अ बॉय और अ गर्ल, देन फिर आपको पूछा गया कि आपकी फैमिली में कौन कौन है। फिर आपसे पूछा गया कि आपको कौन से प्लेसेस पे, अ, घूमना पसंद है। देन नेक्स्ट आपको पूछा गया है which is your favourite animal, यानी कि आपको कौन सा, अ, एनिमल जो है वो पसंद है। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे अगर आपको डॉग पसंद होगा तो आपको लिख सकते हो my favourite animal is dog, cat होगी तो वहाँ पे लिख सकते हो my favourite animal is cat. ऐसे करके आपको क्या करना है, इसके आंसर्स को लिखना है। देन आपको पूछा गया है what do you like to eat, यानी कि आपको खाने में क्या पसंद है। तो आपको जो भी पसंद होगा वो आप लिख दोगे, आई लाइक टू ईट, जो भी पसंद रहेगा उसका नाम लिख सकते हो। फिर नेक्स्ट आपको पूछा गया है what is your favourite toy, यानी कि तुम्हें किससे खेलना पसंद है। जैसे कि लड़कियां होती हैं उनको टेडी बियर पसंद होता है, तो वो, वो यहाँ पे क्या लिखेंगी, my favourite toy is teddy bear. वैसे लड़के हो गए कि, अ, किसी किसी को कार्स पसंद रहते हैं तो वो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, my favourite toy is car. और ऐसे करके जो भी आपको पसंद है जिसके साथ आप खेलते हो आप क्या यहाँ पे लिख सकते हो। देन आपसे पूछा गया है do you write with a pen और अ पेंसिल, यानी कि क्या तुम पेन से लिखते हो या पेंसिल से लिखते हो, वो आपको बताना है। तो अभी तो आप छोटे स्टैंडर्ड में हो तो अभी आप पेंसिल से लिखते होगे, तो आप क्या लिखोगे यहाँ पे, I write with a pencil. तो आपको, अ, यहाँ पे इन जो क्वेश्चंस दिए गए इनके आंसर्स को लिखना है। फिर नेक्स्ट आपको बोला गया all the answers are naming words, naming words are simply names of anything, यानी कि जो भी आप इसका आंसर दोगे वो कैसे आएंगे, वो नेमिंग, अ, वर्ड्स में आएंगे। और नेमिंग वर्ड्स क्या होते हैं, वो, वो वर्ड्स होते हैं जो क्या देते हैं, किसी भी चीज़ को नाम देते हैं। जैसे कि इसका आंसर अगर आप पेंसिल लिखते हो तो पेंसिल क्या हो गया, आपका नेमिंग वर्ड हो गया। फिर जो टॉय, टॉय में आप जो भी लिखते हैं वो क्या कर रहा है, नेम दे रहा है, तो वो भी क्या हो जाएगा, नेमिंग वर्ड हो जाएगा।
Then next आपको बोला गया लेट्स प्ले, यानी कि यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे गेम दिया गया है। तो आपको क्या करना है, इस गेम को, गेम का इंस्ट्रक्शन दिया गया है एंड देन आप इसको कैसे खेल सकते हो वो आपको बताया गया है। तो पहले यहाँ पे बोला गया है लेट्स फॉर्म फोर ग्रुप, यानी कि आपको चार ग्रुप्स बनाने हैं। और फिर क्या करना है आपको, now pick up any one of the card, write down as many name as you can related to your card, यानी कि आपको क्या करना है कि ये जो कार्ड यहाँ पे दिए गए, यानी कि नेम, प्लेस, एनिमल और थिंग है, इसमें से कोई भी एक कार्ड को आपको उठाना है। और फिर क्या करना है कि, अ, सप-, अगर सपोज आपने एनिमल वाले कार्ड को पिक किया तो आपको क्या करना है, एनिमल से रिलेटेड आपको जितने नाम पता है आपको वो लिखते जाना है। You may discuss with your group member, यानी कि आपके जो ग्रुप में मेंबर्स होंगे आप उनसे डिस्कस कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको एनिमल में कोई नाम नहीं याद आ रहा है तो आप अपने ग्रुप मेंबर से पूछ सकते हो कि हाँ कुछ नाम है तो मुझे भी बता। अ, फिर नेक्स्ट आपको बोला गया you, uh, when you finish call bingo, यानी कि जब आपका लिख के हो जाए तो आपको क्या बोलना है, बिंगो बोलना है। यानी कि अगर आपका पूरे एग्जाम्पल सपोज आपको दस नाम आते हैं और अपने दस नाम लिख लिए तो आपको क्या बोलना है, आपको बिंगो बोलना है। देन आपको बोला गया the group with the maximum number of example will win, यानी कि जिस ग्रुप में सबसे ज़्यादा नंबर रहेगा वो क्या, वो जीत जाएंगे। तो आप क्या करोगे, आप ऐसे पहले ये बना लोगे, यानी कि नेम, प्लेस, एनिमल और थिंग। और फिर क्या करोगे, जो अगर नेम से जो भी नेम यहाँ आता है वो आप लिखोगे, फिर प्लेस में आपको जो भी प्लेस आता है वो लिखोगे, फिर एनिमल, एनिमल में जो भी आता है वो वो लिखोगे, और जो ग्रुप सबसे ज़्यादा लिखा हुआ रहेगा वो क्या, वो जीत जाएंगे। देन नेक्स्ट आपको बोला गया है read the following passage carefully, underline the names of people, place, things, fruit etcetera. यानी कि जो पैसेज यहाँ पे दिया गया है उसमें आपको क्या करना है कि जो पीपल यानी कि किसी इंसान का नाम है तो उसको अंडरलाइन करना है। नेक्स्ट आपको बोला, बोला गया है प्लेस, यानी कि अगर कोई जगह है तो उसको अंडरलाइन के अंडरलाइन करना है। देन थिंग, अगर कोई चीज़ है तो उसे अंडरलाइन करना है। और फ्रूट, फ्रूट यानी कि जो, अ, फल होते हैं उसे क्या अंडरलाइन करना है। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले पैसेज को रीड कर लेते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है टुडे इज राजू's बर्थडे, यानी कि आज क्या है, राजू का बर्थडे है। तो अगर हम इस, अ, लाइन को रीड करेंगे तो हमें क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे किसी का नाम बोला गया है, यानी कि राजू, राजू क्या है, पीपल है। तो हम क्या कर देंगे, पहले राजू को अंडरलाइन कर देंगे। देन नेक्स्ट अगर हम रीड करेंगे तो यहाँ पे बोला गया है he is getting ready for the school, यानी कि वो स्कूल जाने के लिए रेडी हो रहा है। तो यहाँ पे हमें क्या पता चला है कि यहाँ पे वो कोई जग, किसी जगह पे जा रहा है और वो क्या है, वो स्कूल है। और हमें ऊपर क्या बोला गया है कि हमें पीपल, प्लेस, थिंग और फ्रूट को क्या करना है, अंडरलाइन करना है। तो स्कूल क्या हुई, प्लेस हुई, तो हम क्या करेंगे, स्कूल को भी अंडरलाइन कर देंगे। देन नेक्स्ट यहाँ पे बोला गया है His mother gives him a mango plant in in a pot, यानी कि जो उसकी मम्मी थी उसने उसको क्या दिया है, उसने उसको आम का पेड़ एक गमले में दिया है। तो यहाँ पे भी क्या आया, यहाँ पे मैंगो प्लांट आया, तो ये भी क्या हो गया, एक नेम हो गया। तो हम लोग क्या करेंगे, मैंगो प्लांट को अंडरलाइन करेंगे। देन यहाँ पे बोला गया है all his friends wish Raju in the school, यानी कि जो उसके फ्रेंड्स थे उन्होंने क्या राजू को विश किया, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में देखा था राजू का क्या था, बर्थडे था। फिर से यहाँ पे नाम आया, वो क्या था, राजू था, और फिर प्लेस का नाम आया, वो क्या था, school. Then next day they sing happy birthday with their teacher, यानी कि उन लोगों ने क्या किया, उसको विश किया और वो लोग जो बर्थडे सॉन्ग होता है वो क्या कर रहे हैं, वो गा रहे हैं और उसको विश कर रहे हैं। देन यहाँ पे बोला गया है then the teacher takes them to the backyard and plants the mango plant there, everyone clap for him, यानी कि फिर टीचर ने क्या किया, वो क्या लेके गया था, वो आम का पेड़ लेके गया था। तो टीचर क्या करती है, जब सब लोग उसको विश कर लेते हैं तो जो टीचर है वो क्या करती है, उसको स्कूल के पीछे लेके जाती है और क्या करती है, वहाँ पे जो वो आम का पेड़ लेके आया था उसको वहाँ पे प्लांट कर देती है, यानी कि वहाँ पे लगा देती है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मैंगो प्लांट। और फिर क्या होता है, एवरीवन क्लैप्स फॉर हिम, यानी कि सब लोग उसके लिए क्या करते हैं, सब लोग उसके लिए ताली बजाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या क्या किया था, यहाँ पे हमने जो नेम, प्लेस, थिंग और फ्रूट्स आया था उसको क्या किया था, हमने अंडरलाइन किया था। देन नेक्स्ट आपको बोला गया है लुक एंड से, यानी कि यहाँ पे आपको कुछ वर्ड्स दिए गए और आपको क्या करना है, उनको देखना है और फिर बोलना है। तो पहला वर्ड क्या है हमारा, पहला वर्ड है टुडे। टुडे यानी कि क्या, आज। फिर नेक्स्ट वर्ड हमें क्या दिख रहा है, नेक्स्ट हमें दिख रहा है बर्थ डे, यानी कि जन्मदिन। फिर नेक्स्ट वर्ड क्या है, नेक्स्ट वर्ड है स्कूल। उसके बाद क्या है, मैंगो। मैंगो यानी कि आम होता है। देन फिफ्थ वर्ड क्या है, प्लांट। प्लांट यानी कि क्या, पेड़। Then next word, next word है पोट। पोट यानी कि क्या, गमला, जिसमें हम लोग पेड़ लगाते हैं। फिर नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यानी कि दोस्त। फिर टीचर, टीचर जो हमें सुबह पढ़ाती है स्कूल में, वो क्या हो गई वो। फिर हमें बोला गया बैक यार्ड यानी कि पीछे की जगह। देन नेक्स्ट क्या है, एवरीवन। एवरीवन यानी कि सब। तो यहाँ पे हमने क्या किया, जो वर्ड्स दिए गए थे हमने उसे देखा और फिर उसको बोलते कैसे वो देखा। और इस चैप्टर में पहले हमने क्या देखा था, पहले हमें जो क्वेश्चंस दिए गए थे हमने वो देखा कि उसके आंसर्स को लिखना कैसे। फिर हमने क्या पता चला कि जो भी ये क्वेश्चन के आंसर है वो क्या कर रहे हैं, वो नेम बता रहे हैं, यानी कि वो क्या है, नेमिंग वर्ड्स है। देन यहाँ पे हमें एक गेम दिया गया था, वो गेम क्या था, जो नेम, प्लेस, एनिमल और थिंग होता है, हमें क्या करना है, पेयर बनाना है और इनमें से एक कार्ड को लेना है। और यहाँ पे क्या, अगर हमने एनिमल लिया रहेगा तो एनिमल्स के नेम लिखने हैं, अगर हमने प्लेस लिया तो प्लेस का नाम लिखना है। और ऐसे क्या कर सकते हैं हम, कोई गेम बना सकते हैं। तो इसी की तरह हमने क्या किया, इस चैप्टर को भी देखा। होप आपको ये वीडियो समझी होगी। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.